Hello friends, welcome to Manashvi exam solution. हम HTET CTET जैसे एग्ज़ाम के लिए चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। कुछ क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, यदि आप देखना चाहें तो प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं। उनका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे।
क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स है, बाल्य अवस्था का समय है। ऑप्शन है जन्म से पाँच वर्ष तक, बी है छः वर्ष से बारह वर्ष तक, सी ऑप्शन है बारह वर्ष से चौदह वर्ष तक और डी है चौदह वर्ष से उन्नीस वर्ष तक। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी, बाल्यावस्था का समय छः वर्ष से बारह वर्ष तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल्यावस्था में सामान्यतः बालक का व्यक्तित्व कैसा होता है? ऑप्शन दिए हुए हैं बहिर्मुखी, अंतर्मुखी, उभयमुखी और डी है व्यक्तित्वहीन। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए, बहिर्मुखी। बाल्यावस्था में बालक का व्यक्तित्व बहिर्मुखी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहिर्मुखी व्यक्तित्व के छात्र अपने विचारों को और भावनाओं को अभिव्यक्त करने में, ऑप्शन दिए हुए हैं काफ़ी समय लेते हैं, बी है उत्सुक रहते हैं, सी है झिझकते हैं और डी है बिना सोचे निर्णय लेते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी, उत्सुक रहते हैं। जो छात्र बहिर्मुखी व्यक्तित्व के होते हैं वो अपने विचारों और भावनाओं को व्यक्त करने के लिए उत्सुक रहते हैं। क्वेश्चन है, किस सिद्धांत के अंतर्गत बालक के शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक आदि पक्षों का अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन ए है परस्पर संबंध का सिद्धांत, बी है विकास क्रम का सिद्धांत, सी है एकीकरण का सिद्धांत या डी है विकास दिशा का सिद्धांत। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, परस्पर संबंध का सिद्धांत। परस्पर संबंध का सिद्धांत के अंतर्गत बालक के शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक आदि पक्षों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अवस्था में बालक का व्यक्तित्व अंतर्मुखी हो जाता है? ऑप्शन दिए हुए हैं, ए है किशोर अवस्था में, बी शैशव अवस्था में, सी पूर्व किशोर अवस्था में या डी प्रौढ़ अवस्था में। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, किशोर अवस्था में। किशोर अवस्था में बालक का व्यक्तित्व अंतर्मुखी हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु को अपने विकास के लिए किस प्रकार के वातावरण की आवश्यकता पड़ती है? ए है शांत, स्वच्छ एवं सुरक्षित वातावरण की, बी है कोलाहल युक्त वातावरण की, सी है अशांत एवं असुरक्षित वातावरण की और डी है वास्तविकतापूर्ण वातावरण की। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, शिशु को अपने विकास के लिए शांत, स्वस्थ और सुरक्षित वातावरण की आवश्यकता पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य को जो कुछ बनना होता है वह चार पाँच वर्षों में बन जाता है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए है पियाजे का, बी है फ्रायड का, सी है वुडवर्थ का और डी है स्टेंग का। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बी, फ्रायड का। मनुष्य को जो कुछ बनना होता है वह चार पाँच वर्षों में बन जाता है, यह कथन फ्रायड का है। क्वेश्चन 83 है, अंगूठा चूसने जैसी सहज प्रक्रिया किस अवस्था में आरंभ होती है? शैशव अवस्था में, बाल्यावस्था में, युवावस्था में या किशोर अवस्था में? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, शैशव अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु असामाजिक होता है। ऑप्शन है दो वर्ष तक, बी है एक वर्ष तक, ऑप्शन सी है जन्म के समय और डी है आठ वर्ष तक। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सी, जन्म के समय। जन्म के समय जो शिशु होता है वो असामाजिक होता है, उसको समाज के बारे में कुछ भी ज्ञान नहीं होता है। जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है उसे समाज की समझ होती जाती है और वो सामाजिक बनता जाता है। क्वेश्चन है, किस अवस्था में सामाजिक विकास में यौन विरोध की भावना पाई जाती है? ऑप्शन ए है उत्तर बाल्यावस्था में, बी है किशोर अवस्था में, सी है पूर्व बाल्यावस्था में या डी है शैशव अवस्था में। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए, उत्तर बाल्यावस्था में। उत्तर बाल्यावस्था में सामाजिक विकास में यौन विरोध की भावना पाई जाती है। उत्तर बाल्यावस्था में मोस्टली जो लड़के होते हैं वो लड़कों को ही दोस्त बनाना पसंद करते हैं और जो लड़कियां होती है वो लड़कियों को ही अपना फ्रेंड बनाती है। क्वेश्चन 86 है, बाल विकास की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। इसका ऑप्शन है ए गर्भावस्था से, बी है जन्म से, सी है नवजात शिशु से और डी है शैशव अवस्था से।
इसका करेक्ट आंसर है ए, गर्भावस्था से। बाल विकास की प्रक्रिया गर्भावस्था से प्रारंभ हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अवस्था में नैतिक विकास नहीं के बराबर होता है? शैशव अवस्था में, पूर्व किशोर अवस्था में, किशोर अवस्था में या युवा अवस्था में? तो इसका करेक्ट आंसर है ए, शैशव अवस्था में। बाल विशेषज्ञों ने किस अवस्था के लिए कहा है कि बालक में गतियों एवं शब्दों के पुनरावर्तन की विशेष प्रवृत्ति होती है? बाल्यावस्था में, बी है किशोर अवस्था में, सी है शैशवावस्था में या डी है प्रौढ़ अवस्था में। इसका करेक्ट आंसर है सी, शैशव अवस्था में। क्वेश्चन 89 है, जीवन के प्रथम दो वर्षों में बालक अपने भावी जीवन का शिलान्यास करता है, यह कथन किसका है? स्ट्रेंग का, एडलर का, गुड एन एफ का या क्रो एंड क्रो का? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, स्टेंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालकों में उचित अनुचित की समझ उत्पन्न करने के लिए क्या किया जाना चाहिए? ऑप्शन ए है कर्तव्य पाठ की शिक्षा दी जानी चाहिए, बी है कठोर अनुशासन लागू करना चाहिए, सी है कठोर दंड का सहारा लेना चाहिए या डी है प्रशंसा, निंदा, पुरस्कार एवं उचित दंड का प्रयोग करना चाहिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी, बालकों में उचित अनुचित की समझ उत्पन्न करने के लिए प्रशंसा, निंदा, पुरस्कार एवं उचित दंड का प्रयोग किया जाना चाहिए।
इस वीडियो में हमने चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस किए। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। यदि वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and for more educational videos मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। Thanks for watching my video.